हेलो दोस्तों, मैं Ankit Singh आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं हमारा सेशन नंबर 44। इससे पहले मैं आप लोगों के साथ वे क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूं जो मैंने आपको 43 में दिए थे। तो पहला प्रश्न यहाँ पर, सिट मैक्स नौसेना युद्ध अभ्यास भारत किन किन देशों के साथ करता है? तो भारत यह अभ्यास थाईलैंड, सिंगापुर के साथ करता है। ये तीन देशों का संयुक्त सैन्य अभ्यास है नौसेना का। विश्व धरोहर स्थल रुद्रेश्वर रामप्पा मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो यह तेलंगाना राज्य में स्थित है। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब से मनाया जा रहा है? 7 अगस्त 2015 से इसे मनाया जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन की स्थापना कब की गई थी? 1975 में इसकी स्थापना की गई थी। दुआरे राशन योजना किस राज्य द्वारा प्रारंभ की गई है? पश्चिम बंगाल के द्वारा इस योजना का प्रारंभ किया गया है। विनोबा भावे को भारत रत्न किस वर्ष प्रदान किया गया था? 1983 में इन्हें भारत रत्न प्रदान किया गया था। दोस्तों, अब यहाँ पर जो चार टॉपिक हम डिस्कस करेंगे उसमें है बाबा साहेब पुरंदरे, भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान महोत्सव 2021 के बारे में जानेंगे, नागरिक उड्डयन ई गवर्नेंस ई जी सी ए प्रोग्राम है, पोर्टल है, इसके बारे में जानेंगे, और सिंधु नदी डॉल्फिन के बारे में हम इस सेशन में देखेंगे। तो यहाँ पर जो पहला टॉपिक है वो है यहाँ पर बाबा साहब पुरंदरे। क्यों न्यूज़ में है, क्यों पढ़ रहे हैं हम इन्हें? तो हाल ही में भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार और लेखक बाबा साहब पुरंदरे का निधन हो गया, इसलिए ये चर्चा में है, इसलिए हमें पढ़ना होगा इन्हें और जानना पड़ेगा कि इनका व्यक्तित्व क्या रहा है। तो बलवंत मोरेश्वर पुरंदरे का जन्म 29 जुलाई 1922 को महाराष्ट्र में हुआ था, जिन्हें बाबा साहब पुरंदरे के नाम से जाना जाता है। वह एक लेखक, इतिहासकार थे तथा छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन पर किए गए अपने लेखनों के लिए प्रसिद्ध हुए थे। इन्हें शिव शाहिर के नाम से भी जाना जाता था। इनका ये एक प्रसिद्ध नाम था। हम यहाँ पर बात करें बाबा साहब पुरंदरे के कार्यों के बारे में, तो उन्हें मराठा राजा छत्रपति शिवाजी पर लेखन कार्य में प्रतिकार प्राप्त था और उन्होंने बहुत कम उम्र में ही शिवाजी के जीवन और उपलब्धियों पर लेखन कार्य शुरू कर दिया था। इन पर कई कहानियों को संकलित किया, जिन्हें आगे चल कर के थिगन्या नामक एक पुस्तक में प्रकाशित किया गया, जो शिवाजी महाराज के शासनकाल का विवरण प्रस्तुत करती है। बाबा साहब पुरंदरे के अन्य कार्यों में नारायण राव पेशवा की जीवनी, राजा शिव छत्रपति और केसरी नामक पुस्तकें शामिल हैं। इसके अलावा उन्हें उनके अनेक लोकप्रिय नाटक जैसे कि जनता राजा के लिए जाना जाता है, जिसे वर्ष 1985 में 5 भाषाओं में प्रकाशित किया गया। यह मूल रूप से मराठी भाषा में लिखी गई थी। मध्य प्रदेश सरकार ने नाटक के क्षेत्र में उनके कार्यों को देखते हुए वर्ष 2007-8 में कालिदास सम्मान से भी सम्मानित किया था। इसलिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि मध्य प्रदेश के द्वारा भी इनको सम्मानित किया गया। इन्हें अन्य पुरस्कारों की अगर हम बात करें तो वर्ष 2019 में भारत के सर्वोच्च दूसरे पुरस्कार जो कि नागरिक सम्मान होता है, पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। वर्ष 2015 में महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। यह महाराष्ट्र सरकार का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। तो यह था बाबा साहब पुरंदरे के बारे में।
अगला टॉपिक है यहाँ पर भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021। हाल ही में केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का सातवां संस्करण लॉन्च किया गया। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के बारे में अगर हम बात करें तो वर्ष 2015 में शुरू किया गया था। यह एक वार्षिक कार्यक्रम है जिसे देश का सबसे बड़ा मंच माना जाता है। यह विज्ञान के छात्रों, जनता, शोधकर्ताओं, नवप्रवर्तकर्ताओं, कलाकारों और लोगों को एक मानव की भलाई के लिए विज्ञान का अभूतपूर्व अनुभव प्राप्त करने के लिए किया जाता है। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आयोजन विज्ञान भारती के सहयोग से पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत जो विभाग है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जाता है। I I S F twenty twenty one का आयोजन गोवा के पणजी में 10 से लेकर के 13 दिसंबर तक किया गया था। यहाँ पर इसकी नोडल एजेंसी की अगर हम बात करें यहाँ पर तो राष्ट्रीय ध्रुवीय एवं समुद्री अनुसंधान केंद्र है, जो कि यहाँ पर पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय एम ओ ई एस के तहत एक स्वायत्त ऑटोनोमस संस्थान है, जो एक तरीके से नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करता है। 2021 के थीम की अगर हम बात करें तो समृद्ध भारत के लिए विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं नवाचार में रचनात्मक का जश्न मनाना इसका थीम था। यह भारत की आज़ादी का अमृत महोत्सव की भावना और विचार को भी प्रतिबिंबित करेगा, जिसका उद्देश्य 2022 में भारतीय स्वतंत्रता के 75वें गौरवशाली वर्षों को चिन्हित करना है। विज्ञान भारती की अगर हम बात करें यहाँ पर तो स्वदेशी विज्ञान आंदोलन भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में कुछ प्रख्यात वैज्ञानिकों द्वारा प्रोफेसर के आई वासु के मार्गदर्शन में शुरू किया गया था। इस आंदोलन ने धीरे धीरे गति पकड़ी और राष्ट्रीय संगठन के रूप में उभरा। ये वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में अखिल भारतीय स्तर पर स्वदेशी विज्ञान आंदोलन शुरू करने का निर्णय लिया गया। इसे विज्ञान भारती नाम दिया गया। इसका उद्देश्य युवा वैज्ञानिकों को अधिक रचनात्मकता और मौलिकता से प्रेरित करना है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों, यहाँ पर जो अगला टॉपिक है वो है नागरिक उड्डयन हेतु ई गवर्नेंस ई जी सी ए। हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने नागरिक उड्डयन के लिए e governance E G C A online platform launch किया है, जिसके माध्यम से नागरिक उड्डयन पायलट लाइसेंसिंग और चिकित्सा परीक्षा सहित दो सौ अंठानवे सेवाएं प्रदान की जाएगी। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के तहत ई जी सी ए परियोजना का शुभारंभ विमानन क्षेत्र के लिए 100 दिवसीय कार्यक्रम का हिस्सा है। पोर्टल को टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज द्वारा विकसित किया गया है। यह सूचना के प्रसार और एक सुरक्षित वातावरण में ऑनलाइन त्वरित सेवा वितरण हेतु एक पोर्टल है। यह अनेक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सहित सभी क्षेत्रीय कार्यालयों के साथ कनेक्टिविटी के लिए एंड टू एंड समाधान प्रदान करता है। यह विभिन्न डी जी सी ए हितधारकों जैसे पायलट, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर, हवाई यातायात नियंत्रण, हवाई ऑपरेटरों, हवाई अड्डों के संचालकों, उड़ाई प्रशिक्षण संगठनों, रखरखाव और डिज़ाइन संगठनों को सेवाएं प्रदान करेगा।
इसका लक्ष्य इस प्रकार का है कि इसका उद्देश्य डीजीसीए की विभिन्न सेवाओं की दक्षता में वृद्धि करना और डीजीसीए के सभी कार्यों में जवाबदेही और पारदर्शिता को बढ़ावा देना इसका लक्ष्य है। इससे क्या लाभ होगा? तो परिचालन अक्षमताओं को दूर करना, व्यक्तिगत संपर्क को कम करना, नियामक रिपोर्टर में सुधार करना, पारदर्शिता को बढ़ाना और उत्पादकता को बढ़ाना इसका लक्ष्य रहेगा। अगर हम इसके महत्व की बात करें तो सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म के रूप में डीजीसीए की प्रक्रिया और कार्यों के स्वचालन के माध्यम से एक महत्वपूर्ण परिवर्तन को प्रेरित करेगा। यह आईटी अवसंरचना और सेवा वितरण ढांचे को एक मजबूत आधार प्रदान करेगा। यह ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। यह डीजीसीए के सुरक्षा नियामक ढांचे को मजबूत करेगा। नागर विमानन महानिदेशालय की अगर हम बात करें डीजीसीए की, तो यह नागरिक उड्डयन मंत्रालय का एक संलग्न कार्यालय है। यह नागरिक उड्डयन के क्षेत्र में नियामक है जो मुख्य रूप से सुरक्षा मुद्दों से निपटता है। भारत के भीतर हवाई परिवहन सेवाओं के नियमन और नागरिक हवाई नियमों, हवाई सुरक्षा एवं उड़ान योजना मानकों को लागू करने हेतु यह उत्तरदायी होता है। यह अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के साथ सभी नियामक कार्यों का समन्वय भी स्थापित करता है। तो ये जानकारी थी पूरी नागरिक उड्डयन ई गवर्नेंस ई जी सी ए के बारे में। अगला अगला टॉपिक है यहाँ पर सिंधु नदी डॉल्फिन। तो हाल ही में पंजाब के वन्य जीव संरक्षण खंड ने सिंधु नदी डॉल्फिन के संरक्षण और उसके प्राकृतिक आवास की रक्षा हेतु कुछ कार्य किए हैं, जिस वजह से चर्चा में है। वर्ष 2019 में सिंधु नदी डॉल्फिन को पंजाब का राज्य जलीय जानवर के रूप में घोषित किया गया था। अगर हम यहाँ पर बात करें सिंधु नदी डॉल्फिन के बारे में अन्य जानकारियों को लेकर के, तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है प्लेटानिस्टा गैंगेटिका माइनर। दक्षिण एशियाई नदी डॉल्फिन के एक हालिया अध्ययन के अनुसार सिंधु नदी और गंगा नदी डॉल्फिन एक नहीं है, ऐसा जानकारी दिया गया है, बल्कि दो अलग-अलग प्रजातियां हैं। वर्तमान में इसे प्लेटानिस्टा गैंगेटिका के तहत दो उप प्रजातियों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इससे पहले के सेशंस में हम लोग यहाँ पर गंगा नदी डॉल्फिन के बारे में पढ़ चुके हैं। यदि आप लोगों ने उसे जाकर के नहीं देखा है तो जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा गंगा नदी डॉल्फिन और यहाँ पर सिंधु नदी डॉल्फिन अपने आप में किस प्रकार से भिन्न है। अन्य मीठे पानी के डॉल्फिन जैसे गंगा नदी डॉल्फिन की तरह सिंधु नदी डॉल्फिन नदी के स्वास्थ्य का एक महत्वपूर्ण संकेतक है। भारतीय जल में पाई जाने वाली अन्य डॉल्फिन में गंगा नदी डॉल्फिन और इरावदी डॉल्फिन भी शामिल है। अगर हम इसके परिवेश की बात करें तो ये केवल पाकिस्तान में सिंधु नदी के निचले हिस्सों और पंजाब के भारत में सिंधु नदी की एक सहायक नदी व्यास में ये पाई जाती है। जैविक संसाधनों का खतरा उसका उपयोग है। इसका कारण है कि मत्स्य पालन और जलीय संसाधनों का संचलन, प्राकृतिक प्रणालियों में संशोधन की वजह से इसको खतरा उत्पन्न हो रहा है, जैसे कि बांध और जल प्रबंधन का उपयोग इसके लिए घातक सिद्ध हो रहा है। घरेलू प्रदूषण भी इसमें शामिल है। अपशिष्ट जल, औद्योगिक और सैन्य अपशिष्ट पदार्थ, कृषि तथा वानिकी इसके नष्ट होने के कारणों में शामिल है।
संरक्षण की स्थिति की अगर हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ IUCN की श्रेणी में ये लुप्तप्राय कैटेगरी में आता है। वन्य जीवों एवं वनस्पतियों की लुप्तप्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन साइट्स की परिशिष्ट वन में आता है। ये भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अनुसूची में वन में आता है। इसको बचाने के लिए उठाए गए कदमों की अगर हम बात करें तो मीठे पानी की डॉल्फिन की गणना का काम केंद्र सरकार के राष्ट्रव्यापी परियोजना के रूप में किया जाता है। इसके संरक्षण के लिए, बचाने के लिए यहाँ पर कुछ कदम उठाए गए हैं, जिसमें से यहाँ पर प्रोजेक्ट डॉल्फिन स्टार्ट किया गया है, जो कि 2020 में स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर घोषित किया गया। यह पूरा कार्य करेगा प्रोजेक्ट टाइगर के तर्ज पर। जिस प्रकार से प्रोजेक्ट टाइगर के माध्यम से बाघों की संख्या बढ़ाई गई थी, उसी प्रकार से यहाँ पर डॉल्फिन की संख्या बढ़ाई जाएगी और यहाँ पर गंगा नदी डॉल्फिन और सिंधु नदी डॉल्फिन दोनों शामिल होंगे। तो ये दोस्तों हमने यहाँ पर जो टॉपिक डिस्कस किया चार, इनसे संबंधित मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछूंगा। मुझे उम्मीद है कि यदि आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना है तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में आसानी से दे पाएंगे। बाबा साहब पुरंदरे का प्रसिद्ध नाम क्या था? मध्य प्रदेश सरकार ने बाबा साहब पुरंदरे को किस वर्ष कालिदास सम्मान से सम्मानित किया था? भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव की शुरुआत किस वर्ष से की गई थी? EGCA परियोजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? 2019 में किस राज्य ने sindhu dolfin को राज्य का जलीय जानवर घोषित किया था? सिंधु नदी डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम क्या है? इन सभी प्रश्नों के जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए। दोस्तों यदि वीडियो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है तो आप इसे देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
चलिए फिर से मुलाकात होगी। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।